वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हमने काफ़ी टाइम पहले एक nutrition का कोर्स शुरू किया था, जिसमें मैंने अभी तक चार वीडियोस अपलोड की हैं। कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स की वजह से और टाइम की कमी की वजह से मुझे वो कोर्स बीच में छोड़ना पड़ा था। मुझे काफ़ी ईमेल्स मिल रहे हैं कि मैं उस कोर्स को कंप्लीट करूँ, तो मैंने सोचा है कि हम उस कोर्स को आगे लेकर चलते हैं। इस कोर्स में अभी तक चार वीडियोज़ आ चुकी हैं। फर्स्ट वीडियो में कोर्स का एक इंट्रोडक्शन है। सेकेंड वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हम कोई भी फूड क्यों खाते हैं, मीन्स ऐसे क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से हम कोई फूड चूज़ करते हैं और कोई फूड अवॉइड करते हैं। थर्ड वीडियो में हमने सिक्स न्यूट्रिएंट्स के बारे में डिस्कस किया था, protein, carbs, fats, vitamins, minerals और वाटर के बारे में एक बेसिक ओवरव्यू दिया था। फोर्थ वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि साइंटिफिक मेथड क्या होता है और nutrition एंड मेडिसिन के फील्ड में रिसर्च कैसे की जाती है। हमने एपिडेमियोलॉजिकल स्टडीज़ और एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ को डिस्कस किया था, जिसमें cross sectional studies, case control studies, cohort studies, lab based animal studies, lab based in vitro studies और ह्यूमन इंटरवेंशन, ह्यूमन इंटरवेंशन या जिसे हम Clinical Trial कहते हैं, इन सबको डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम इस लास्ट पॉइंट ह्यूमन इंटरवेंशन यानी Clinical Trial को डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये आगे nutrition के कोर्स में बहुत काम आने वाला है और इसके साथ ही अपना ये जो कोर्स है इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। मोस्टली कंज्यूमर्स nutrition या प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन के लिए पर्सनल एक्सपीरियंस या सोशल मीडिया पर बिलीव करते हैं। जैसे यूट्यूब पर किसी, किसी ने अपनी वीडियो में कहा कि मैंने ये वाला सप्लीमेंट यूज़ किया और इससे मुझे फ़ायदा हुआ, या टीवी में कोई सेलिब्रिटी या मॉडल कहता है कि मैं ये वाला पेस्ट यूज़ करता हूँ या फिर ये वाला प्रोटीन शेक लेता हूँ, इससे मुझे फ़ायदा होता है। इस तरह की इन्फॉर्मेशन को anecdote कहा जाता है। anecdote का मीनिंग है पर्सनल एक्सपीरियंस के बेस पर कोई बात कहना। ये साइंटिफिक नहीं होता है। ऐसे इन्फॉर्मेशन को आजकल ब्रो साइंस भी कहा जाता है। साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन वो होती है जो साइंटिफिक methods पर बेस्ड हो, रिसर्च स्टडीज़ पर बेस्ड हो। जैसे मान लीजिए कुछ साइंटिस्ट हैं जो ये आइडिया लगाते हैं कि कार्निटीन लेने से फैट लॉस किया जा सकता है। कार्निटीन एक इंग्रेडिएंट है जो फैट लॉस सप्लीमेंट के रूप में मार्केट में अवेलेबल है और बहुत ज़्यादा लोग इसको यूज़ करते हैं। तो ये आइडिया लगाना कि कार्निटीन से फैट लॉस किया जा सकता है, इसको कहते हैं एजुकेटेड गेस। ये नॉलेज पर बेस्ड होता है। इसको साइंस की लैंग्वेज में hypothesis कहा जाता है। Hypothesis या hypothesis, इसका मतलब है एक एजुकेटेड गेस और जो हमारी नॉलेज पर बेस्ड है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है, अभी तक इसको प्रूव नहीं किया गया है और इसको अभी टेस्ट नहीं किया गया है। Hypothesis को टेस्ट करने के लिए एक सिस्टमैटिक रिसर्च स्टडी कंडक्ट की जाती है। इस स्टडी से जो डेटा हमें मिलता है उस डेटा को एनालाइज किया जाता है, जिससे हमें ये पता चलता है कि hypothesis सही है या नहीं। हम बात कर रहे थे ह्यूमन इंटरवेंशन या Clinical Trials के बारे में। तो इस hypothesis को चेक करने के लिए एक रिसर्च स्टडी कंडक्ट की गई और ये स्टडी किस टाइप की है या इसका डिज़ाइन क्या है, इसका टाइप क्या है? ये है Clinical Trial. Clinical Trials हमेशा ह्यूमंस पर किए जाते हैं, तो हम 24 पर्सन्स को ट्रायल में ले लेते हैं। जिन लोगों पर ट्रायल किया जाता है उनको subjects कहते हैं। It means ये जो 24 पर्सन्स हैं ये हमारे subjects हैं, और जितने पर्सन्स, जितने पर्सन्स पर ट्रायल किया जाता है उनकी संख्या को, ठीक है, sample size कहा जाता है। Sample size, यहाँ हमारा sample size कितना है? 24 है, क्योंकि हमने 24 subjects को स्टडी में इंक्लूड किया है। Sample size जितना बड़ा होगा Clinical Trial के रिजल्ट उतने ही सही होंगे। तो आपको subjects और sample size का मीनिंग समझ आ गया होगा। किसी भी ट्रायल में जब subjects को लिया जाता है तो सिमिलैरिटी देखी जाती है, जैसे उनकी age, health conditions, social and economic status और जेंडर, ये सभी सिमिलर रखे जाते हैं। हमारे ट्रायल में हमने 24 मेल्स को लिया है। सभी की एज 35 से 40 के बीच है। सभी नॉन स्मोकर्स हैं, सभी नॉन अल्कोहलिक हैं, किसी को कोई भी डिसीज़ नहीं है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से हमने subjects को चूज़ किया है, क्योंकि subjects जब एक जैसे होंगे तो ट्रायल का जो रिजल्ट है वो ज़्यादा सही होगा। ट्रायल शुरू करने से पहले सभी subjects का body weight, fat percentage, waist का मेजरमेंट या जो भी डेटा हमें चाहिए वो सब हम चेक कर लेते हैं। इस प्रोसेस को assessment कहा जाता है। अब ये जो 24 subjects हैं इनको दो ग्रुप्स में डिवाइड कर लेते हैं। एक ग्रुप का नाम है experimental group और दूसरे ग्रुप का नाम है control group. Experimental group वो ग्रुप होता है जिस ग्रुप को रियल मेडिसिन दी जाती है और control group वो होता है जिसको डमी मेडिसिन दी जाती है। इस डमी मेडिसिन को placebo कहा जाता है। Placebo एक फेक मेडिसिन होती है जिसका न्यूट्रल इफेक्ट होता है, मतलब कोई भी इफेक्ट नहीं होता। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और जब subjects को दो ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं तो इस बात का खास ध्यान रखा जाता है कि सभी subjects को इक्वल चांस मिले किसी भी ग्रुप में असाइन होने के लिए, किसी भी ग्रुप में शामिल होने के लिए। इसके लिए हम नंबर्स की स्लिप्स बना सकते हैं और सभी subjects की आइज़ को क्लोज करके, आंखें बंद करके एक स्लिप निकालने के लिए कह सकते हैं। जिसकी स्लिप में जो लिखा होगा उसके हिसाब से उसको वो ग्रुप दिया जाएगा। या फिर हम कॉइन टॉस करके भी ऐसा कर सकते हैं। इसके काफ़ी सारे methods होते हैं। तो इस पूरे प्रोसेस को randomization कहा जाता है। Randomization, रैंडम मीन्स चांस के बेस पर सिलेक्ट करना। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं और इस ऐसा करने से क्या होता है, इसको मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा। अभी हम प्रोसेस को देखते हैं। अब जो फर्स्ट ग्रुप है experimental group, इसको हम 2 ग्राम कार्निटीन पर डे की डोज देंगे।
और ये जो control group है इसको हम placebo देंगे। ये देखने में सेम टू सेम कार्निटीन की डोज जैसा होगा, लेकिन ये एक डमी कैप्सूल है, इसका कोई भी असर नहीं है। किसी भी सब्जेक्ट को ये पता नहीं होता कि वो रियल मेडिसिन ले रहा है या फिर placebo यानी डमी मेडिसिन ले रहा है। इस कंडीशन को blind experiment कहा जाता है, blind experiment. और ना ही उनको ये पता होता है कि वो कौन से ग्रुप में हैं, वो पूरी तरह से ब्लाइंड हैं, subjects को कुछ भी आइडिया नहीं है। और इसी तरह से subjects को चार महीने तक डोज दी जाती है। हमने अपने ट्रायल में चार महीने लिया है, कोई ट्रायल एक वीक का भी हो सकता है और कोई ट्रायल एक साल का भी हो सकता है। ट्रायल से पहले हमने बॉडी वेट, फैट परसेंटेज और भी काफ़ी कुछ चेक किया था, assessment कह, कहते हैं जिसको, और ऐसा हर महीने किया जाता है। और ट्रायल कंप्लीट होने के बाद लास्ट में फिर से सब कुछ चेक किया जाता है। अब हमारे पास दो तरह का डेटा है, एक ऐसा ग्रुप जिसने चार महीने तक कार्निटीन यूज़ किया और एक ऐसा ग्रुप जिसने चार महीने तक कार्निटीन यूज़ नहीं किया। इस डेटा को मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स के बेस पर एनालाइज किया जाता है। सब कुछ बहुत ही प्रिसाइजली एनालाइज करने के बाद जो साइंटिस्ट हैं वो एक theory डेवलप करते हैं और इस theory में मेनली दो चीज़ें होती हैं, correlation और कॉजेस। correlation का मीनिंग है वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन को डिफाइन करना। किसी भी स्टडी में दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स हो सकते हैं। हमारी स्टडी में दो वेरिएबल्स हैं, कार्निटीन और फैट लॉस, ये दोनों हमारे वेरिएबल्स हैं। अब इनके बीच में तीन तरह का रिलेशन हो सकता है। फर्स्ट है कार्निटीन लेने से या ना लेने से फैट पर कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ, it means इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है, इसको हम कहते हैं नो correlation. सेकेंड रिलेशन है कार्निटीन लेने से फैट लॉस इंक्रीज हुआ, it means carnitine variable को इंक्रीज किया तो फैट लॉस वेरिएबल भी इंक्रीज हुआ, इसको हम पॉजिटिव correlation कहते हैं। थर्ड है कार्निटीन लेने से फैट लॉस कम हुआ, it means carnitine increase होने से फैट लॉस डिक्रीज हुआ, तो ये एक दूसरे से उल्टे हो गए हैं, इसलिए इसको नेगेटिव correlation कहते हैं। तो ये तीन तरह के रिलेशन होते हैं और इसमें यह भी देखा जाता है कि ये correlation कितना स्ट्रांग है। theory में दूसरा पार्ट है कॉज। correlation तो हमने डिफाइन कर दिया कि वेरिएबल के बीच में क्या रिलेशन है और कितना स्ट्रांग रिलेशन है। अब हमें यह भी डिफाइन करना होता है कि जो रिलेशन है उसका कॉज क्या है, इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसके पीछे का मैकेनिज्म क्या है। अगर फैट लॉस हुआ है तो क्यों हुआ है और नहीं हुआ है तो क्यों नहीं हुआ है, इस पूरे मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करना होता है, इसको कॉज कहते हैं। तो इस तरह से Clinical Trial किया जाता है। इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। फर्स्ट है sample size. Sample size का मीनिंग है ट्रायल में कितने subjects को लिया गया है। Sample size जितना बड़ा होगा रिजल्ट उतना ही ज़्यादा सही मिलेगा।
क्या होगा अगर हमारे पास sample size सिर्फ छः subjects का है? अगर हम तीन तीन के ग्रुप बना लेते हैं, इतने स्मॉल sample size पर जब स्टैटिस्टिक्स का यूज़ किया जाएगा तो रिजल्ट सही नहीं मिलेगा। अगर हम ट्वेंटी subjects को लेते हैं या फिर फोर्टी या फिफ्टी subjects को लेते हैं तो हमारा रिजल्ट उतना ही ज़्यादा विश्वसनीय हो जाएगा जिस पर हम ट्रस्ट कर सकते हैं। दूसरा है randomization. सभी subjects ग्रुप में डिवाइड करने के लिए randomization करना ज़रूरी है। मान लीजिए कि आप subjects को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर रहे हैं। अगर आप अपनी मर्जी से ऐसा करते हैं तो किसी तरह से बायस हो सकता है, किसी तरह का भेदभाव हो सकता है। आपका माइंड सबकॉन्शियसली ऐसे ग्रुप्स बना सकता है जो कुछ अदर फैक्टर्स पर डिपेंड हों और स्टडी को इफेक्ट कर सकते हैं। इस प्रॉब्लम से या इस बायसनेस से बचने के लिए चांस का यूज़ किया जाता है और इसे कहते हैं randomization. फिर बात आती है ग्रुप्स के बारे में। हम दो ग्रुप्स क्यों बनाते हैं? दो ग्रुप्स हम इसलिए बनाते हैं कि ये देखा जा सके कि कोई मेडिसिन लेने वाले पर्सन और ना लेने वाले पर्सन के बीच में क्या डिफरेंस है। जैसे 24 पर्सन्स का डेली रूटीन एक जैसा है, खाना पीना सोना जागना सब कुछ एक जैसा है, सबकी एज भी सेम है, जेंडर भी सेम है और बाकी सब कुछ सेम है। लेकिन 12 subjects मेडिसिन ले रहे हैं और 12 subjects मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, और इसी बात का फ़र्क है। इससे हम बाकी सभी फैक्टर्स को अलग करके सिर्फ मेडिसिन का इफेक्ट निकाल सकते हैं, सिर्फ मेडिसिन का इफेक्ट चेक कर सकते हैं कि मेडिसिन लेने से और मेडिसिन ना लेने से क्या फ़र्क हुआ। इसलिए दो ग्रुप्स बनाए जाते हैं। फिर बात आती है placebo के बारे में। हम placebo या डमी कैप्सूल क्यों यूज़ करते हैं? जो ह्यूमन माइंड है उसमें एक पावर होती है जिसको हम कहते हैं विश्वास या आस्था की पावर। जब हम ये मान लेते हैं कि हम एक अच्छी मेडिसिन ले रहे हैं और ये हमें ऐसा रिजल्ट देगी, तो धीरे धीरे हमारी बॉडी में वैसे ही चेंजेस होने लगते हैं। ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है और इसको द रिजल्ट ऑफ एक्सपेक्टेशंस या placebo effect कहा जाता है। जब हम एक कैप्सूल लेते हैं और मन में सोचते हैं कि इस कैप्सूल से हमारा फैट लॉस हो जाएगा, भले ही वो कैप्सूल किसी काम का ना भी हो, लेकिन हमारे सोच लेने से हमारी बॉडी में फैट लॉस होना शुरू हो जाता है। ये बात सुनकर आपको बहुत अजीब लगेगी, लेकिन ये साइंटिफिकली प्रूवन है, ट्रायल्स में ये प्रूव किया जा चुका है। तो इसलिए दोनों ग्रुप्स में इसलिए दोनों ग्रुप्स में सभी subjects को कैप्सूल दिए जाते हैं और रियल मेडिसिन और placebo दोनों ही कैप्सूल्स बिल्कुल सेम होते हैं। उनका वेट, कलर, स्मेल, साइज सब कुछ एक जैसा होता है। किसी भी सब्जेक्ट को नहीं पता होता कि वो मेडिसिन ले रहा है या placebo ले रहा है। यहाँ हमने एक वर्ड यूज़ किया था blind experiment. जैसे मैंने आपको पहले बताया, subjects को ये नहीं पता होता कि वो रियल मेडिसिन ले रहे हैं या placebo ले रहे हैं, और ये भी नहीं पता होता कि वो कौन से ग्रुप में है, वो control group में है या experimental group में है। रिसर्चर्स को पता होता है लेकिन subjects को नहीं पता होता, इसलिए इसको blind experiment कहते हैं। एक double blind experiment भी होता है। डबल ब्लाइंड में ना तो subjects को कोई आइडिया होता है, ना रिसर्चर्स को कोई आइडिया होता है, किसी को भी कुछ नहीं पता होता।
मतलब दोनों एक तरह से ब्लाइंड होते हैं, यानी डबल ब्लाइंड। अब आप सोच रहे होंगे कि जब किसी को कोई भी आइडिया नहीं है तो ट्रायल होगा कैसे? देखिए, double blind experiment के लिए एक थर्ड पार्टी या किसी अदर कंपनी को हायर किया जाता है। वो कंपनी कैप्सूल्स को डिज़ाइन करती है और कोड तैयार करती है और फिर वो कैप्सूल एक्सपेरिमेंटर्स को दे देती है और एक्सपेरिमेंटर्स उन कैप्सूल को ट्रायल में यूज़ करते हैं। जब ट्रायल कंप्लीट हो जाता है और सब डेटा कलेक्ट कर लिया जाता है, उसके बाद वो कंपनी एक कोड शीट उनको देती है, जिससे ये पता चलता है कि कौन सी रियल मेडिसिन थी और कौन सी placebo थी। ये सब भी ट्रायल्स को ज़्यादा ऑब्जेक्टिव बनाने के लिए और ज़्यादा विश्वसनीय बनाने के लिए किया जाता है और बायसनेस को दूर करने के लिए ऐसा किया जाता है। Clinical Trials में क्रॉस ओवर मेथड भी यूज़ किया जाता है। क्रॉस ओवर को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल यूज़ करते हैं। जैसे हमने 24 subjects को दो ग्रुप्स में डिवाइड किया था और चार महीने तक उनको मेडिसिन दी थी। इस तरह से हमने डेटा कलेक्ट किया और उसके बाद कुछ टाइम बाद जो subjects experimental group में थे उनको control group में कर दिया और जो control group में थे उनको experimental group में शिफ्ट कर देते हैं। और उसके बाद सेम ट्रायल जो पहले किया था वही ट्रायल चार महीने तक फिर से करते हैं और फिर से डेटा कलेक्ट किया जाता है। क्रॉसओवर के कई टाइप्स होते हैं और ये सबसे सिंपल क्रॉसओवर टाइप है। इस क्रॉसओवर को A B B A type कहा जाता है। ज़्यादा एक्यूरेट एंड प्रिसाइज रिजल्ट्स के लिए क्रॉसओवर्स किया जाता है। किसी एक ट्रायल में ये सभी methods यूज़ किए जा सकते हैं। जैसे ये एक Clinical Trial है जो मैंने डाउनलोड किया है। ये रैंडमाइज्ड भी है, डबल ब्लाइंड भी है, क्रॉसओवर भी है, placebo कंट्रोल्ड भी है। इसमें ऑलमोस्ट सभी methods यूज़ किए गए हैं। ये एक ट्रायल है जिसमें देखा गया है कि एक माउथ वॉश जिसमें क्लोरीन डाइऑक्साइड है उसका ओरल मैलाडोर पर क्या इफेक्ट है। माउथ वॉश तो आपको पता ही है कि मुंह को साफ करने के लिए एक लिक्विड होता है और मैलाडोर मीन्स मुंह की स्मेल। ठीक है, तो अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप समझ गए होंगे कि ये किस तरह का ट्रायल है और इसमें क्या methods यूज़ किए गए हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि Clinical Trial कैसे किया जाता है और पूरे प्रोसेस में जो terms यूज़ होती हैं या जो कंसेप्ट्स यूज़ होते हैं उनका क्या मीनिंग है। ये terms आपको याद होनी चाहिए क्योंकि ये nutrition के कोर्स में बार बार यूज़ होती हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि रिसर्च पब्लिश कैसे होती है, systematic review, meta analysis, peer review, validity, replication, ये सब क्या होता है। हम एक रिसर्च आर्टिकल को भी डाउनलोड करेंगे और रीड करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.